यूना मैं मा यूना मैं दर्शन करने दर पे तेरे आया हूँ मा तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मा तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मा यूना मैं मा यूना मैं दर्शन करने दर पे तेरे आया हूँ मा तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मा तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मा सच ही सुना था मैंने अपने भगतों को बुलवाती हो क्यों ना दोड़े आए माता आप जिन्हें खुद चाहती हो सच ही सुना था मैंने अपने भगतों को बुलवाती हो क्यों ना दोड़े आए माता आप जिन्हें खुद चाहती हो सोया भाग मेरा माँ सोया भाग मेरा था उसको तो आपने आज जगाया माँ तुमने ही देकर संदेशा खुद है मुझे बुलाया माँ इंतजार में बैठा था मैं कब हो तेरे दर्शन मां आग भवन में आज हुआ है मन मेरा बड़ा प्रसन मां और क्या मां आग भवन में आज हुआ है मन मेरा बड़ा प्रसन मां और क्या मांगू तुमसे मया सब कुछ मैंने पाया है तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मां तेरे दर्शन पाकर मैया मन है हुआ निहाल मेरा जग जननी तुम मैया मेरी बेटा डियस पाल तेरा तेरे दर्शन पाकर मैया मन है हुआ निहाल मेरा जग जननी तुम मैया मेरी बेटा डियस पाल तेरा फोज सुरे से तो भक्त तेरा था मुझे भी आज बनाया मा तुमने ही दे कर संदेशा खुद है मुझे बुलाया मा मैं तो पहली पहली बार आया मैया के दरवार मैं तो पहली पहली बार आया मैया के दरवार मैं तो पहली पहली बार आया मैया के दरवार मैं परदेसी अन जाना मुझे रास्ता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तूँ आया धर्शन पाने सुन ले परदे सी अन जाने जो तूं आया दर्शन पाने मैं ले जाओं दर्शन भी तुम्हें मैया के कराओं सुन ले परदे सी अन जाने जो तूं आया दर्शन पाने कट रातो आ गया मैं अब कहा मुझे जाना मैं याक चाहता हूँ मैं तो दर्शन पाना लगी आहाला इन देखो तुम भी तो लग जाना खुद अपने ही नाम की तुम परची तो कटवाना बड़ी ही लंबी लगी कतार मैं तो आया पहली बार मैं परदेसी अन जाना मुझे रास्ता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने परची कटवा के बोलो अब आगे कहां जाना है कदम कदम पर मेरा साथ निभाना है आया दर्शन दर्वाजा तुम्हें शीष जुकाना है जा करके बाण गंगा में फिर तुम्हें नहाना है होशीस भी मैंने जुकाया बाण गंगा में भी नहाया होशीस भी मैंने जुकाया बाण गंगा में भी नहाया अब तुम्हा आगे बताना बोलो कहां हमें है जाना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम्हाया दर्शन पाने शुरू हो गई अब तो उची देखो चड़ाई एक तरफ रस्ता और सीढ़िया है आई देखो चरण पादू का अब तो नजदीक ही आई अर्ध कुमारी की है इससे आगे की चड़ाई अर्ध कुमारी की गाथा मैं जानना चाहता जरा मुझे कूब दिलाना मैं हूँ परदेसी अन जाना सुन ले परदेसी अन जाने जो तूं आया दर्शन पाने अर्ध कुमारी माता गोलो कैसे कहलाई आके यहां माता ने कैसे है गुफा बनाई पीछे पीछे भैरों जब मैया जी के आया था यहनों महिने माने खुद समय बिताया था फिर हुआ है क्या बतलाओ किसा मुझे सभी सुनाओ मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुनले परदेसी अन जाने जो तुँ आया दर्शन पाने माता से क्या भैरों का फिर हो गया सामना है या खाली हाथ ही उसको भला पड़ा लोटना है माने अपने तिर शूल से है रासता एक बनाया कहां गई है माता भैरों ये जान न पाया क्या हो गई अंतर ध्यान मुझे को नहीं है कुछ ग्यान मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुँ आया दर्शन पाने अब आगे की भी कहानी पड़ तुमको सब बतलानी फिर कहां गई है बोलो वो मेरी मातारानी तिर कूट नाम का परवत महागूफा बड़ी पावन है भक्तों के साथ हमको भी जहां करने दर्शन है क्या पीछे भैरो आया मैं तो कुछ जान न पाया मैं परदेसी अन जाना मुझे रास्ता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने देखो गुफा भी शायत नजदी कही है आई इससे आगे कहानी ना तुमने है बदलाई लांगुर वीर यहां पर तब पहरे पर बैठा है उसने भी तर जाने से तब भैरों को रोका है क्या भैरों वापस मुल गया या अपनी जिद पर अड़ गया मैं परदेसी अन जाना मुझे सब कुछ ही बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने लांगुर वीर ने क्या फिर भैरों को रोक दिया है क्या होने युद्द लगा है जिसका क्या अन्त हुआ है रोध में भर आई मा मा अश्ट भुजाओं वाली भैरों नात की मा ने गर्दन ही काट है डाली मा ने इनसाफ किया क्या उसको माफ किया मा ने इनसाफ किया क्या उसको माफ किया मैं पर्देसी अन जाना मुझे रास्ता बताना सुन ले पर्देसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने पहले मुझे को मैं आगे तुम दर्शन करवाओ फिर आगे का किसा भी मुझे को बतलाओ पिंडी रूप में बैठी यहां देखो शेरों वाली एक सरस्वती दूजी लक्ष्मी तीसरी है महकाली हुए भाग के हमारे धन धन जो मैया के हुए दर्शन मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने भैरों नाथ का किस्सा अब तुम भक्त बताओं जाना कहां आगे तुम मुझे वहां ले जाओ माता ने भैरों की उस फूल को माप किया है दर्शन तेरे भी करेंगे सब ये वर दे दिया है क्या अब भैरों दर जाना दर्शन का जरूरी पाना मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने माता के दर्शन की तो अब इच्छा हो गई पूरी भैरों मंदिर जाना है क्या बड़ा जरूरी वर्दान ये भैरों नाथ ने माता से ही तो पाया दर्शन तेरे भी करेगा जो मेरे दर पे आया क्या तब हो दर्शन पूरे वरना क्या रहे अधूरे मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तूं आया दर्शन पाने एहसान तेरा हम पर है मुझे सब कुछ है बत लाया देखो दर भैरों का भी अब नजदीक है आया जाकर भैरोनात मंदिर में हम दोनों शीष जुकाएं फलमाता के दर्शन का तब ही तो पूरा पाएं बड़ा आपका है एहसान करे नीचे को प्रस्थान मैं परदेसी अन जाना मुझे रासता बताना सुन ले परदेसी अन जाने जो तुम आया दर्शन पाने मैं या दर्शन देगा मेरी अखिया प्यासी है मिट जाएगी मन में मिट जाएगी मन में जो मेरी अधासी है मिट जाएगी मन में जो मेरी अधासी है दन दौलत दुनिया की मैंने ना चाही है दन दौलत दौलत दुनिया की मैंने ना चाही है हो जाएगी दौलत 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 या की मैंने ना चाही है हो जाए कि तार तेरा है यह आंस लगाई है यह आस लगाई है तिर लिए तो यह मैया तिर लिए तो यह मैया हाँ बात जराजी है कि भी जाए इवन में जो मेरी उदासी है उम्मीद यही मन में कुछ और न मैं चाहूं दर छोड के मा तेरा है बला और कहा जाऊं उम्मीद यही मन में कुछ और न मैं चाहूं दर छोड के मा तेरा है बला और कहा जाऊं तेरा द्वार ही मेरे लिए मथुरा और काशी है मित जाएंगी मन में जो मेरे उदासी है फोजी सुरेश का तुम रखती हो सदा खया फोजी सुरेश का तुम रखती हो सदा खया आज दर पे आया है मैया ये डियस पार फोजी सुरेश का तुम रखती हो सदा खया आज दर पे आया है मैया ये डियस पार एक है हर्याना से एक बस्त निवासी है मित जाएगी मन में जो मेरी उदासी है सजा हुआ है देखो कैसा मैया का तरबाद दर्शन करने को भगतों की लंबी लगीकता सजा हुआ है देखो कैसा मैया का तरबाद दर्शन करने को भगतों की लंबी लगीकता पिंडी रूप में यहां विराजे बैशनो माता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है पहली पिंडी रूप में भगतों बैठी माता सरैस्वती ज्यान से जोली भरती माता चाहे भगतों मूर मती पहली पिंडी रूप में भगतों बैठी माता सरैस्वती ज्यान से जोली भरती माता चाहे भगतों मूर मती मत शार देग्यान और विद्याकी दाता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है दो जी पिंडी जो है इनको महालक्ष में कहते हैं जिन पर इनकी की पाहों वो निर्धन ना कभी रहते हैं दो जी पिंडी जो है इनको महालक्ष में कहते हैं जिन पर इनकी की पाहों वो निर्धन ना कभी रहते हैं अनधन से घर मा के भगतों का भर जाता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है तीसर फिंडी रूप में भगतों बैठी खुद महकाली है दुश्मन का संहार करें भगतों को तारने वाली है तीसर फिंडी रूप में भगतों बैठी खुद महकाली है दुश्मन का संहार करें भगतों को तारने वाली है इनका भक्त जो शत्रू से कभी भैना खाता है होता किस्मत वाला जो भी दर्शन पाता है इस पाल पे जो महरानी तेरी किर्पा हो जाएं जब तक सांस चलेगी मेरी तब तक ही महिमा गाएं इस पाल पे जो महरानी तेरी किर्पा हो जाएं जब तक सांस चलेगी मेरी तब तक ही महिमा गाएं तब तक ही महिमा गाए फोजी सुरे से से पिछले जन्म का शायद लाता है सजदज के बैटी माशे रूबाली है सजदज के बैटी माशे रूबाली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है शेरों वाली है शेरों वाली है शेरों वाली है बड़ी निराली है शेश मुपट सोने का माने अपने खूब सजाया है माथें के बिंदिया के आगे चंदा भी शर्माया है चंदा भी शर्माया है यम चम चमत रही कानों की बाली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है शेरों बाली है बड़ी निराली है हार गले में है हीरे का और हाथ में कंगन है लाल चुनिया देख के मां की हो जाता मन प्रसन है हो जाता मन प्रसन है अस्त्र सस्त्र लिये चार भुजाओं बाली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है शेरों बाली है बड़ी निराली है ओ शेरों बाली है बड़ी निराली है लाल लाल जोडे में मैया लगती बड़ी है लगती बड़ी है जग जननी जग दंबे मैया करती सिंग सवारी है इसलिए तो कहते शेरों बाली है शेरों बाली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है लाल छुनरिया लगती बडी निराली है शेरोबाली है बडी निराली है ओ शेरोबाली है बडी निराली है दी अस पाल है नहीं अकेला भक्त तेरे है लाखो मा पौझी सुरेशिय विंती करता सबको राची राखो मा सारे ही चक्की करती रखवाली है लाल चुनरिया लगती बड़ी निराली है खेरों बाली है बड़ी निराली है ओजेरो बाली है बड़ी निराली है